सो बेटा आज का जो टॉपिक है हमारे पास that is oxidation of alcohols. हम केवल ना इधर ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कोहल करेंगे, बल्कि साथ ही में हम यहाँ पे प्रेपरेशन ऑफ एल्डिहाइड कीटोन करेंगे, साथ में ही oxidation of aldehyde and ketone भी कर लेंगे। ठीक, एक ही जगह पे सारा कुछ हो जाएगा। तो oxidation of alcohols, oxidation of alcohols, बस देखो बेटा अल्कोहल हमें पता है कि तीन तरह के होते हैं, ठीक। वो तीन तरह के अल्कोहल कौन कौन से हुए बेटा? फर्स्ट वन जिसको हम बोलेंगे प्राइमरी अल्कोहल। बेटा क्या प्राइमरी अल्कोहल ये होगा? Is this a primary alcohol? इसी तरह से बेटे हमारे पास ये हो गया प्राइमरी अल्कोहल, दूसरा होगा सेकेंडरी अल्कोहल। तो अगर आर, यहां पे भी आर, यहां एच, यहां पे ओ एच, अब ये किस तरह का अल्कोहल हो गया बेटा? This is secondary alcohol. ठीक, तीसरी तरह का अल्कोहल हमारे पास हो जाएगा आर सी आर, और यहां पे भी आर, यहां पे ओ और H. So this will be called as tertiary alcohol. तो तीन तरह के अल्कोहल हो गए, primary, secondary and tertiary alcohols. Now what do you mean by oxidation? बेटे ऑक्सीडेशन को दो तरह से डिफाइन करते हैं, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन या रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन। तो बेटा जब हम एडिशन ऑफ ऑक्सीजन की बात करते हैं तो मान लो मैंने यहां पर ऑक्सीजन लगाई, यानी इसको ऑक्सीडाइज किया, कोई भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लगाया होगा और इसको ऑक्सीडाइज किया मैंने। जब मैं इसको ऑक्सीडाइज करूंगा तो क्या होगा हमारे पास? हमने बोला removal of hydrogen is also oxidation. इसमें हमारे पास दो बॉन्ड टूटेंगे बेटा, ठीक। अगर मैं इनको ऑक्सीडाइज करता हूं, ठीक, आप देखो अगर मेरे पास प्राइमरी अल्कोहल होता है तो ये बॉन्ड टूटेगा और ये बॉन्ड टूटेगा, दो हाइड्रोजन निकल गए, दो हाइड्रोजन निकल गए तो प्रोडक्ट क्या बचा बेटे हमारे पास? R C H double bond O. So we get aldehydes. क्या मिला हमें? एल्डिहाइड। और कार्बन का नंबर क्या रहा? सेम। कार्बन का नंबर क्या रहा? सेम। तो इसको बोला कॉरेस्पॉन्डिंग एल्डिहाइड्स मिल गए। क्या मिल गए? कॉरेस्पॉन्डिंग एल्डिहाइड्स। सो जब कभी भी हम प्राइमरी अल्कोहल्स को ऑक्सीडाइज करते हैं तो हमारे पास क्या मिलता है? कॉरेस्पॉन्डिंग एल्डिहाइड्स। देखो बेटा, कॉरेस्पॉन्डिंग का मतलब है कार्बन का नंबर शुड रिमेन सेम। जैसे अगर मिथाइल अल्कोहल लेंगे तो क्या बनेगा? मीथानल। अगर इथाइल अल्कोहल लेंगे तो क्या बनेगा? इथानल। प्रोपाइल अल्कोहल बनेगा तो लेंगे तो क्या बनेगा? प्रोपानल। यानी अगर प्राइमरी अल्कोहल लेते तो एल्डिहाइड बनता है, कार्बन का नंबर सेम रहता है। बट प्यारे बच्चों, अगर रिएजेंट में वाटर हो, ये ध्यान से सुनना मेरी बात, अगर रिएजेंट में वाटर हुआ तो ये रिएक्शन यहां नहीं रुकेगा।
अगर रिएजेंट में वाटर हुआ, जो भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट आप लगा रहे हैं, उस ऑक्सीडाइजिंग एजेंट में वाटर भी है तो होगा क्या? होगा ऐसे कि ये इस बॉन्ड को ऑक्सीडाइज करेगा सी सी एच को, और हमारे पास ये बॉन्ड बनेगा आर सी ओ के साथ क्या? एच और जो वाटर है वो इस डबल बॉन्ड में ऐड हो जाएगा। डबल बॉन्ड में ऐड होगा तो एच यहाँ और ओ एच यहाँ, पॉजिटिव पे नेगेटिव, नेगेटिव पे पॉजिटिव, तो हमारे पास यहाँ पे भी ओ एच और यहाँ पे भी ओ एच। बोलो क्लियर, समझ में आया? अब क्या एक कार्बन पर एक से ज्यादा ओ एच कभी स्टेबल होते हैं? अगर ये स्टेबल नहीं है तो हम बाहर क्या निकालेंगे बेटा? यहाँ से हम यहाँ से वाटर बाहर निकालेंगे। वाटर बाहर निकालेंगे तो हमारे पास क्या बनेगा बच्चों? हमारे पास बन जाएगा R C double bond O O H, यानी कार्बोक्सिलिक एसिड, यानी कार्बोक्सिलिक एसिड। समझ में आई बेटे बात? पर कार्बन का नंबर जैसा था वैसा ही रहा है, कार्बन का नंबर चेंज नहीं हुआ है। इसलिए प्यारे बच्चों हमारे पास जो एसिड यहाँ पे बना है वो बना है कॉरेस्पॉन्डिंग एसिड, कॉरेस्पॉन्डिंग एसिड। तो ध्यान से समझने की कोशिश करना। मैंने कहा कि अगर हमने प्राइमरी अल्कोहल लिया, उसको ऑक्सीडाइज किया, तो पहले वो क्या देगा? कॉरेस्पॉन्डिंग एल्डिहाइड। बट अगर रिएजेंट में वाटर हुआ तो ये रिएक्शन एल्डिहाइड तक नहीं रुकेगा, ये उससे आगे चला जाएगा और हमारे पास क्या मिल जाएगा? कॉरेस्पॉन्डिंग एसिड्स मिल जाएँगे, यानी सेम नंबर कार्बन वाले एसिड मिल जाएँगे। यानी कहने का मतलब ये है प्यारे बच्चों, कल को अगर मैंने यहाँ पे C H three C H two O H ले लिया, so this is a primary alcohol और नॉट। अब मैंने इसको ऑक्सीडाइज किया, ऑक्सीडाइज किया तो सेम नंबर कार्बन वाला क्या बनेगा? एल्डिहाइड। तो that will be C H three C H O, ठीक। लेकिन अगर रिएजेंट में वाटर हुआ, रिएजेंट कोई ऐसा हुआ जिसमें वाटर हुआ, तो वाटर की प्रेजेंस में अगर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट वर्क करेगा तो ये रिएक्शन यहाँ तक नहीं रुकेगा। दो ही कार्बन थे, दो ही कार्बन का क्या बन जाएगा? एसिड, और हमारे पास बन जाएगा कार्बोक्सिलिक एसिड। बोलो क्लियर और नॉट? समझ में आता है? पर अब बात करते हैं अगर हमारे पास सेकेंडरी अल्कोहल हुआ, बेटा सेकेंडरी अल्कोहल हुआ तो हमें पता है ये बॉन्ड टूटेगा और ये बॉन्ड टूटेगा, ठीक। अब ये दोनों बॉन्ड टूटने से, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ये दोनों बॉन्ड टूटने से, हाइड्रोजन के रिमूव होने से बचा क्या? आर सी, यहाँ पे भी आर, डबल बॉन्ड ओ, क्या बना? कीटोन। क्या बना? कीटोन। और ये कैसा कीटोन बना?
कॉरेस्पॉन्डिंग कीटोन बन गया। कॉरेस्पॉन्डिंग कीटोन बन गया। बोलो क्लियर समझ में आया? तो कॉरेस्पॉन्डिंग कीटोन यानी कार्बन का नंबर क्या रहा? सेम रहा बच्चों। पर अगर रिएजेंट में वाटर है तो ये रिएक्शन यहाँ तक नहीं रुकेगा। ये आगे भी रिएक्शन देगा, लेकिन अब जब हमारे पास रिएक्शन होगा तो बेटे हमारे पास ये बॉन्ड भी टूट जाएगा, हमारे पास इस पार्ट का भी एसिड बनेगा और इस पार्ट का भी एसिड बनेगा, यानी हमारे पास बन जाएगा आर सी ओ ओ एच एक एसिड और एक इसका भी एसिड बनेगा। मतलब समझने की कोशिश करना, ठीक, कि अगर मान लो मेरे पास ऐसे हुआ C H three C H O H C H three, is it a secondary alcohol और नॉट? अब अगर मैंने इसको ऑक्सीडाइज किया तो मैंने कहा ऑक्सीडाइज करने से इसको सेम कार्बन नंबर वाला क्या बनेगा? कीटोन। तो कार्बन का नंबर क्या है? थ्री। तो थ्री कार्बन का कीटोन क्या बनेगा? C H three C double bond O C H three. तो ऐसे करके कीटोन बन जाता है बेटे हमारे पास। लेकिन अगर रिएजेंट में वाटर हो तो ये रिएक्शन यहाँ तक नहीं रुकता और इसके आगे हमारे पास फिर से टूटेगा ये यहाँ से, और हमारे पास क्या बन जाएगा? दोनों में से कहीं से भी तोड़ते, सेम बात होनी थी। दो कार्बन का एसिड एक और एक कार्बन का एसिड एक, यानी हमारे पास बनता C H three C O O H plus H C O O H. Am I clear? बेटा H C O O H actually stable नहीं होता फॉर्मिक एसिड, तो it can give us carbon dioxide in water. तो अगर कार्बन डाइऑक्साइड वाटर लिखा होगा तब भी कोई दिक्कत नहीं है। मेन तो ये प्रोडक्ट हमें शो करना था, पर सर आपने करके तो दिखा दिया। हमने बोला सेकेंडरी अल्कोहल को ऑक्सीडाइज करें तो ketone with the same number of carbon, और अगर रिएजेंट में वाटर है तो रिएक्शन कीटोन तक नहीं रुकेगा, कहां जाएगा? एसिड तक, और एसिड में कार्बन के नंबर कम हो जाएंगे। अब यहाँ तो आपने कीटोन जो बनाया था वो सिमेट्रिकल कीटोन था। वो कैसा था? Symmetrical ketone. सर मैं ऐसा लेना चाहता हूं, मेरे मन में ये इच्छा है कि क्यों ना मैं इस तरह का अल्कोहल आपको दे दूं, ठीक। अब आप इसको ऑक्सीडाइज करके मेरे को बताओ क्या प्रोडक्ट बनेगा, ठीक। देखो प्यारे बच्चों, मेरे पास यहाँ पे इसको ऑक्सीडाइज किया तो पहला तो कीटोन बना, है ना जी, और कीटोन बना तो कैसे बना? C H three C double bond O C H two C H three, ठीक है जी, क्लियर हो गया। नाउ अगर रिएजेंट में वाटर हुआ, अगर रिएजेंट में वाटर हुआ तो हमें पता रिएक्शन आगे जाएगा, लेकिन अब यहाँ पे अनसिमेट्रिकल कीटोन है तो दो जगह से बॉन्ड टूट सकता था, या तो यहाँ से या तो यहाँ से, या तो ये वाला बॉन्ड टूट सकता था या फिर ये वाला बॉन्ड टूट सकता था, इजंट इट? अब कौन सा टूटेगा सर? देखो बेटे, इसमें लगता है पोपॉफ्स रूल। क्या लगता है? पोपॉफ्स रूल। तो अगर अनसिमेट्रिकल कीटोन होते हैं, क्या होते हैं? अनसिमेट्रिकल कीटोन, इसकी ऑक्सीडेशन के लिए एक रूल हमें बता दिया गया जिसको हमने बोला पोपॉफ्स रूल। क्या नाम दिया? पोपॉफ्स रूल। अब पोपॉफ्स रूल क्या कहता है थोड़ा सा ये भी समझ लेते हैं ताकि हमें ये समझ में आना बहुत आसान हो जाए। पोपॉफ्स रूल, कई लोग तो ईथर के रिएक्शन को पोपॉफ रूल बोल देते हैं, यहाँ ऐसा ही पढ़ाते हैं, ठीक। तो पोपॉफ रूल कहता है during the oxidative cleavage, during the oxidative cleavage, oxidative cleavage of unsymmetrical, unsymmetrical ketones, during the oxidative cleavage of unsymmetrical ketone, smaller alkyl group preferably remains with carbonyl part. Smaller alkyl group, smaller alkyl group preferably remains, preferably remains with carbonyl part. Carbonyl part. क्या मतलब हुआ इसका? कहता जब अनसिमेट्रिकल कीटोन होते हैं उसकी ऑक्सीडेटिव क्लीवेज होती है, यानी ऑक्सीडेशन के दौरान उसकी क्लीवेज होती है, तो जो छोटा पार्ट होगा उसको आप कार्बोनाइल के साथ रखेंगे और बड़े पार्ट को तोड़ देंगे। तो बताओ कहाँ से क्लीवेज होगी? ये छोटा पार्ट है, ये कार्बोनाइल के साथ रहेगा, यहाँ से क्लीवेज होगी, बड़ा पार्ट अलग हो जाएगा। तो इधर दो कार्बन का एसिड यहाँ बना, और मजे की बात दो ही कार्बन का एसिड यहाँ बना, तो हमारे पास प्रोडक्ट तो बन गया C H three C O O H. तो पोपॉफ रूल क्लीवेज के थ्रू हम यहाँ पे अनसिमेट्रिकल कीटोन की क्या कर सकते हैं? ऑक्सीडेशन कर सकते हैं, ठीक। उसमें छोटा पार्ट आप कार्बोनाइल के साथ रखेंगे। एक्चुअली ये कहना गलत है कि छोटा पार्ट कार्बोनाइल के साथ होना चाहिए, हालाँकि पोपॉफ रूल ऐसे ही लिखा जाता है। अगर मैं तुमसे पूछूँ ऐसा होता क्यों है, देखो पोपॉफ ने केमिस्ट्री में कोई रूल नहीं होता दोस्तों, अभी तक तुम पढ़ते आए हो, तो मैंने किसी भी चीज को बिना लॉजिक बताया कभी नहीं, क्योंकि किसी भी केमिस्ट्री में कोई रूल नहीं होता, उन रूल्स के लॉजिक होते हैं। क्यों ऐसा होता है कि छोटा पार्ट जो है वो कार्बोनाइल के साथ रहेगा? बेटा देखो, कार्बोनाइल में अल्फा हाइड्रोजन एसिडिक होते कि नहीं होते? अगर कार्बोनाइल की बात करूं, प्लीज सारे बच्चे सिर्फ इधर ध्यान देना, कहीं और नहीं, ठीक। देखो अगर मान लो मैं इसमें बात करूं पोपॉफ रूल के रीजन की, मेरे पास है C H H H C double bond O C H H C H three, ये है कि नहीं है? ठीक। अब होता क्या है कि कीटोन हमेशा इनोलाइजेशन करते रहते हैं, हमेशा इसमें क्या होता है? टॉटोमेरिज्म। कीटोन और इनोल आपस में क्या होते हैं? टॉटोमेरिज्म। कभी भी प्योर कीटोन या एल्डिहाइड नहीं मिलता, हमेशा उसमें क्या होता है? इनोल फॉर्म्स भी होती है। क्यों? क्योंकि ये वाला कार्बन sp2 हाइब्रिडाइज्ड होता है और डेफिशिएंट होता है। ये अल्फा हाइड्रोजन, अल्फा कार्बन का जुड़े हुए अल्फा हाइड्रोजन, ये अपने इलेक्ट्रॉन यहां देते हैं, समझ में आई बात? और यहां के इलेक्ट्रॉन यहां जाते हैं। तो इनोलाइजेशन जब हम इसकी करेंगे, क्या करेंगे? इनोलाइजेशन यानी इनोल बनाना, इनोलाइजेशन, ठीक। इनोलाइजेशन से यहां ये वाला एच यहां आ जाएगा, अभी टॉटोमरिज्म करते हो ना भाई, तो ये वाला एच उठ के यहां पे आएगा और हमारे पास बनेगा C H two double bond C O H और फिर C H two C H three. ये इनोल बन गया इसका बेटा। बोलो समझ में आया इनोल कैसे बना ये? आर यू क्लियर? तो ऐसे इनोल बना। अब ये हाइड्रोजन भी पार्टिसिपेट, देखो हाइड्रोजन इसने ठेका थोड़ी ले रखा है, ये भी पार्टिसिपेट कर सकता है, ये भी कर सकता है, ये भी कर सकता है। तो यहां तीन हाइड्रोजन है जो इनोलाइजेशन में पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक। जबकि यहां कितने हाइड्रोजन है? सिर्फ दो पार्टिसिपेट करेंगे, सिर्फ अल्फा हाइड्रोजन ही पार्टिसिपेट करते हैं ना बेटा। एक तो ये एसिडिक कम है और टॉटोमेरिज्म में एसिडिक हाइड्रोजन ही पास ऑन होते हैं ना आगे भाई। माइग्रेशन किसकी होती है? एसिडिक हाइड्रोजन। आपको टॉटोमेरिज्म करवाया था पिछली बार, आपको समझाया था मैंने टॉटोमेरिज्म में क्या होता है, एसिडिक हाइड्रोजन होना चाहिए। नहीं भी समझो, one three migration of hydrogen atom, ठीक। तो बेटा जी ये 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 तीन हाइड्रोजन यहां पे टॉटोमेरिज्म में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ये दो हाइड्रोजन पार्टिसिपेट कर सकते हैं जिनके एसिडिक करेक्टर भी कम है, क्योंकि इसके ऊपर कौन सा लगा है? अल्काइल ग्रुप। तो इस साइड से इनोलाइजेशन कम होगी और इस साइड से इनोलाइजेशन ज्यादा होगी। तो इस बॉन्ड में डबल बॉन्ड करेक्टर ज्यादा होगा और इस बॉन्ड में डबल बॉन्ड कैरेक्टर कम होगा। तो ये बॉन्ड ज्यादा स्ट्रांग होगा कि नहीं? ये बॉन्ड ज्यादा स्ट्रांग होगा कि नहीं? तो इस वजह से क्या होता है कि हम ये कह सकते हैं कि इस बॉन्ड में, ये जो बॉन्ड हमारे पास बना था जो छोटे अल्काइल ग्रुप के साथ था, इसमें ज्यादा हाइड्रोजन होने की वजह से मोर डबल बॉन्ड कैरेक्टर था, मोर डबल बॉन्ड कैरेक्टर था, इसमें डबल बॉन्ड कैरेक्टर ज्यादा था, जबकि इस बॉन्ड में क्या था? लेस डबल बॉन्ड कैरेक्टर था। क्यों, ये समझ में आया कि नहीं?
Less double bond character ठीक है जी? क्यों? यहाँ तीन तीन हाइड्रोजन पार्टिसिपेट करते थे। There were three alpha hydrogens यहाँ पे दो अल्फ़ा हाइड्रोजन्स तो यहाँ ज़्यादा पार्टिसिपेशन थी टॉटोमेरिज्म की इनोलाइजेशन की। तो डबल बॉन्ड इधर ज़्यादा था डबल बॉन्ड ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, उसको तोड़ना मुश्किल है, इसको तोड़ना अभी इजी है। इसलिए छोटे वाला पार्ट जो है, वो किसके साथ रह गया? कार्बोनाइल के साथ रह गया, क्योंकि उसमें डबल बॉन्ड करेक्टर ज़्यादा था, तोड़ना मुश्किल था। मतलब हम छोटे वाले बात, पार्ट की बात ना करें, हम ये देखें कि जितने अल्फ़ा हाइड्रोजन जिस कार्बन के साथ ज़्यादा होंगे, वो पार्ट कार्बोनाइल के साथ रहेगा। जिसमें अल्फ़ा हाइड्रोजन कम होंगे, वो कार्बोनाइल से टूट जाएगा। ये पोपॉफ रूल था। बोलो पोपॉफ रूल क्या होता है, उसका लॉजिक क्या होता है, समझ में आया कि नहीं आया? हाँ जी बच्चों, अच्छे से क्लियर। बेटा पोपॉफ रूल बहुत सारे लोग पढ़ाते हैं, लॉजिक किसी को पता नहीं होता। अभी तुम्हें लॉजिक समझ में आया कि क्यों होता है ऐसा? तो during the oxidative cleavage of unsymmetrical ketone, smaller alkyl group जिसपे अल्फ़ा हाइड्रोजन ज़्यादा हो वो कार्बोनाइल के साथ रहेगा, और जिसमें अल्फ़ा हाइड्रोजन कम हो वो सेपरेट हो जाएगा। और उस हिसाब से हम इधर बॉन्ड तोड़ेंगे, उस हिसाब से हम एसिड बनाएँगे। अब यहाँ पे दो कार्बन का, दो कार्बन का, दोनों ही दो दो कार्बन के एसिड बन रहे थे। ऊपर हमारे पास दोनों साइड सेम अल्फ़ा हाइड्रोजन थे, कोई भी तोड़ सकते थे। इधर दो कार्बन का, इधर एक कार्बन का, तो यहाँ पे दो एसिड बने। तो बेटा सेकेंडरी अल्कोहल को जब अपन ऑक्सीडाइज करते हैं, ठीक, सेकेंडरी अल्कोहल को जब अपन ऑक्सीडाइज करते हैं तो हमारे पास कॉरेस्पॉन्डिंग कीटोन बनते हैं। बट जब रिएजेंट में वाटर हो तो ये रिएक्शन कीटोन तक नहीं रुकता, ये एसिड देता है, लेकिन एसिड कैसे वाला मिलता है? Non corresponding acid. Non corresponding acid मतलब कार्बन का नंबर कम वाला एसिड। तो बेटा आप देखना, कभी ऐसे सीरीज़ वाले क्वेश्चन आते हैं ना, तो ऐसे लिख दिया जाता है एक कंपाउंड का मॉलिक्यूलर फार्मूला लिखा, आगे के एम एन ओ फोर लगा दिया, और अगला अगला पार्ट लिखा एल्डिहाइड या कीटोन, कीटोन लिखा, उसका भी मॉलिक्यूलर फार्मूला लिखा, कार्बन का नंबर सेम रहा तो समझ लेना ये प्राइमरी या सेकेंडरी है। उसके आगे फिर ऑक्सीडाइज करके एसिड बना देते हैं। अगर कार्बन का नंबर फिर भी सेम रहा तो वो क्या है? प्राइमरी है, और अगर कम हो गया तो क्या है? सेकेंडरी है। ऐसे हमें पता चलता है प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी अल्कोहल का। क्लियर हो गया कि नहीं? इसी तरह से बेटा जब टर्शरी अल्कोहल की बात करेंगे तो टर्शरी अल्कोहल में प्यारे बच्चों एक बॉन्ड ये टूटेगा, और अब एक बॉन्ड ज़बरदस्ती हमें सी से आर का तोड़ना पड़ेगा, यानी यहाँ पे पहले ही कार्बन नंबर कम हो जाएगा।
अल्कोहल में पहले ही कार्बन नंबर कम हो जाएगा, यानी यहाँ पे बनेंगे तो क्या बोलो, क्या बनेंगे? R C R double bond O, ketone. पर पहले ही क्या बन गए? नॉन कॉरेस्पॉन्डिंग कीटोन। पहले ही हमारे पास क्या बन गए? नॉन कॉरेस्पॉन्डिंग कीटोन्स। और इसमें पोपोफ रूल टाइप ही करना है हमारे को, छोटे वाले ग्रुप जोड़े रखने, बड़े वाला तोड़ देना है, ठीक। तो नॉन कॉरेस्पॉन्डिंग कीटोन्स बन गए, ठीक। और अगर रिएजेंट में वाटर हुआ तो ये रिएक्शन भी यहाँ नहीं रुकेगा, एक बार फिर ये वाला बॉन्ड टूटेगा और एक बार फिर कार्बन नंबर कम होगा, दूसरी बार कार्बन नंबर कम होगा और यहाँ से फिर एसिड ही मिलेगा। तो हमारे पास यहाँ पे फिर क्या बन जाएगा? Non corresponding acid, non corresponding acid, non corresponding acid. बोलो क्लियर हो गया? जैसे प्यारे बच्चों अभी हमने किसके साथ किया? सेकेंडरी के साथ। मान लो कोई टर्शरी अल्कोहल अपन लेके चलते हैं। टर्शरी अल्कोहल था मेरे पास C H three C, C H three, C H three और ओ एच। मैंने इसको ऑक्सीडाइज किया विद एन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, तो पहले एक पार्ट टूट गया और हमारे पास बन गया C H three C, C H three double bond O. क्या नॉन कॉरेस्पॉन्डिंग कीटोन बना कि नहीं बना? अब फर्दर अगर रिएजेंट में वाटर होता है तो ये रिएक्शन यहाँ तक नहीं रुकता है, क्योंकि वाटर की प्रेजेंस में बेटा वाटर की एडिशन भी हो जाती है, आपको पता है ना, और एक ही कार्बन पे एक से ज्यादा ओ एच हो जाता है जो कि स्टेबल नहीं होते हैं, ठीक। तो हमारे पास ये दोबारा टूटेगा, अब यहाँ से टूट गया तो हमारे पास क्या बन गया? C H three C O O H और साथ में एच सी ओ ओ एच, या जिसको कार्बन डाइऑक्साइड वाटर भी लिख सकते हो। तो आपने देखा टर्शियरी अल्कोहल में दो बार कार्बन कम हुए, जब ये कीटोन में चेंज हुआ तब भी कार्बन कम हुए, और कीटोन से जब फर्दर एसिड में चेंज हुआ तब भी कार्बन कम हुए। तो प्यारे बच्चों एक बार दोबारा समरी के लिए हम चलते हैं वापस to the pavilion. Primary alcohol on oxidation gives corresponding aldehydes. If reagent contains water, reaction should not stop at aldehyde ketone stage or carbonyl state. It gives corresponding acid with the same number of carbon. Secondary alcohols on oxidation gives corresponding ketones. ऊपर aldehyde, यहां ketones. But if reagent contains, if reagent contains water, reaction will not stop at this ketone stage. Further, oxidative cleavage takes place according to Popov's rule and we get non-corresponding acids. In tertiary alcohol, on oxidation, we already get non-corresponding ketones.
And further if reagent contains water, reaction will not stop at ketone stage. It will give us corresponding acids, non-corresponding acids. तो यहाँ पे कभी कार्बन का नंबर कम नहीं होता प्राइमरी में, सेकेंडरी में कीटोन का सेम रहता है, एसिड का कम हो जाता है, टर्शरी में कीटोन का भी कम होता है और आगे एसिड का तो कम होता ही है। बोलो यहाँ तक समझ में आया? अब इससे पहले कि आगे चलूं कुछ खास बातें समझ लेते हैं। देखो बेटे, अगर मैं तुमसे कहूँ कि भैया इसमें से कौन सा ऑक्सीडाइज करना इजी है, तो एक बात बताओ, सी से एच का बॉन्ड तोड़ना मुश्किल है या सी से सी का बॉन्ड तोड़ना मुश्किल है? सी से एच का बॉन्ड तोड़ना सौखा। इस वजह से प्राइमरी अल्कोहल को ऑक्सीडाइज करना इजी, इसकी ऑक्सीडेशन इजी, ठीक, बट सेकेंडरी थोड़ा सा बिजी है ना, थोड़ा सा डिफिकल्ट, ठीक, ज्यादा नहीं, थोड़ा सा डिफिकल्ट। हालाँकि इसमें भी हमारे को तोड़ना तो सी टू एच बॉन्ड है, बट अल्काइल ग्रुप की वजह से थोड़ा सा रिएक्शन कम। और यहां तोड़ना क्या है, मुश्किल है, तो यहाँ स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ही चाहिए होगा, तो ये सबसे डिफिकल्ट है, ठीक, मोस्ट डिफिकल्ट। इसलिए बेटा कई बार क्वेश्चन कंपटीशन में ना इस तरह से देते हैं, बोलते हैं एक अल्कोहल है which changes the KMnO4 solution blue green in fraction of seconds. क्या बोला? Alcohol changes the color of KMnO4 solution blue green in fraction of seconds. मतलब it has been oxidized very quickly. If, if it has been oxidized very quickly, it must be a primary alcohol. और अगर ऐसे बोल दिया जाए कि भैया एक अल्कोहल है हमारे पास and it changes the KMnO4 solution blue green after heating only and strong heating only, समझ लेना टर्शरी है, ठीक। तो ऑक्सीडेशन में प्राइमरी की ईज ज्यादा है, सेकेंडरी की ईज कम है और टर्शरी की ईज सबसे कम, क्योंकि टर्शरी में सी से सी का बॉन्ड तोड़ना है। क्लियर हो गया? सी से सी का बॉन्ड तोड़ना is difficult than C to H bond को तोड़ना। पर सर आप बार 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 एक ही बात बोल रहे, जिस रिएजेंट में वाटर हो, जिस रिएजेंट में वाटर हो, अरे किस रिएजेंट में वाटर हो? हमें क्या सपना आएगा? नहीं बेटा, सपने की बात ही नहीं, दिमाग होना चाहिए इंसान के पास, है ना। बहुत सिंपल बात है, अगर मैं KMnO4 as oxidising agent लगाऊँ तो क्या सुक्का सुक्का लगाऊँगा यार? है भाई, सोल्यूशन ही बनाऊँगा ना KMnO4 की। पोटेशियम डाइक्रोमेट सूखे सूखे क्रिस्टल डाल दूँगा क्या? नहीं, सोल्यूशन बनाऊँगा, ठीक। और अगर हम बोले नाइट्रिक एसिड, वो तो वैसे ही डिल्यूट, ठीक, वो तो वैसे ही वाटर एब्जॉर्ब करता है। जो लेबोरेटरी में नाइट्रिक एसिड पड़ा होता है ना, वो 68% होता है बाय मास, इससे ज्यादा नाइट्रिक एसिड आपको मिल ही नहीं सकता।
नाइट्रिक एसिड जब बनाते हो 68 परसेंट बाय मास ही बनता है, वो तो उसकी फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से हम उसको 99 परसेंट कर लेते हैं। अदरवाइज़ नाइट्रिक एसिड जो होता है ना, ये बहुत स्ट्रॉन्ग डिहाइड्रेटिंग एजेंट होता है, वाटर एब्जॉर्ब करता है। कई बार ना प्रैक्टिकल्स में तुमसे क्वेश्चन पूछ लेंगे, बोलेंगे जी एसिड स्किन पे पड़ता है तो जलाता क्यों है? ठीक, बहुत बार पूछते हैं क्वेश्चन कि एसिड स्किन पे पड़ने से जलाता क्यों है? क्यों? क्योंकि ये वाटर को एब्जॉर्ब करता है। इसका एक ही काम है, एसिड मतलब प्यासा, प्यासा मतलब वाटर को एब्जॉर्ब करेगा। तो जब ये स्किन से, स्किन पे गिरता है कोई भी एसिड, ये वाटर को क्या कर लेता है? एब्जॉर्ब। और वाटर को एब्जॉर्ब करने से आपकी स्किन जल जाती है। तो प्यारे बच्चों, नाइट्रिक एसिड तो हमेशा ही वाटर एब्जॉर्ब करेगा, तो it is, it will always be containing water, isn't it? तो इस हिसाब से किस रिएजेंट में वाटर हो, किस रिएजेंट में वाटर हो, अगर बोले रिएजेंट्स विद वाटर, यानी reagents which converts, which converts alcohols into acids, ऐसे रिएजेंट जो अल्कोहल को एसिड तक लेके जाएँगे, एल्डिहाइड कीटोन स्टेज तक रुकेंगे ही नहीं, वो कौन कौन से हो गए? नंबर वन, ज़िंदगी में कभी भी देख लो के एम एन ओ फोर, चाहे वो एसिडिक हो, चाहे वो एल्केलाइन हो, और चाहे वो न्यूट्रल हो। बोलो बेटा, डी ब्लॉक में आपको बताया था कि के एम एन ओ फोर एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है और वो न्यूट्रल मीडियम में भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, वो एसिडिक मीडियम में भी है और वो बेसिक मीडियम में भी है। एसिडिक मीडियम में सबसे स्ट्रॉन्ग, बेसिक मीडियम में उससे वीक और वाटर में सबसे वीक, है ना जी? नहीं, उल्टा बोल दिया, एसिडिक में सबसे स्ट्रॉन्ग, देन न्यूट्रल मीडियम में बेसिक में सबसे वीक। ठीक, क्लियर। इसी तरह से दूसरा हमारे पास हो सकता है बेटा potassium dichromate K two C R two O seven, ये रिएजेंट भी एसिड तक लेके जाएगा। तीसरा हमारे पास क्या है? नाइट्रिक एसिड, नाइट्रिक एसिड भी कहाँ तक लेके जाएगा? एसिड तक। तो ऐसे रिएजेंट जिसपे पानी हो वो रिएक्शन को कहाँ तक लेके जाएगा? एसिड तक। बोलो समझ में आया? ठीक। अब क्या हुआ? अब हुआ ये कि मेरा मन ये कह रहा है कि क्यों ना मैं इस रिएक्शन को यहाँ तक रोकूं, क्यों ना मैं इस रिएक्शन को यहाँ तक रोकूं। मुझे एल्डिहाइड कीटोन बनाने, मुझे आगे जाना ही नहीं है, मुझे क्या बनाना है? एल्डिहाइड कीटोन बनाने। तो भैया मैं कैसे बनाऊँ, कैसे बनाऊँ एल्डिहाइड कीटोन? क्या व, क्या फर्क करूँ कि एल्डिहाइड कीटोन तक रिएक्शन रुक जाए? हाँ, रिएजेंट में वाटर ना हो, वाटर की जगह मैं क्या लूँगा? सॉल्वेंट। वाटर के अलावा कोई और सॉल्वेंट ले लूँगा, जैसे कि पायरिडीन ले लूँगा, है ना। तो प्यारे बच्चों, अगर इस जगह तक रिएक्शन को रोकना है, यानी if you want to If you want to stop the reaction till aldehyde, reagents which checks the oxidation, oxidation till aldehyde stage, aldehyde stage. ऐसे रिएजेंट जो एल्डिहाइड कीटोन तक, यानी कार्बोनाइल स्टेज तक, एल्डिहाइड कीटोन स्टेज, बेटा एल्डिहाइड कीटोन मतलब कार्बोनाइल्स, कार्बोनाइल तक रोकना चाहते हैं तो आप कौन-कौन से रिएजेंट की मदद लेंगे? बेटे इसमें आपको एक एच डब्ल्यू दूँगा छोटा सा, है ना, अक्सर देता हूँ, मैं तो भूल जाता हूँ, मेरा काम ही भूलना है, ठीक, और तुम भी भूल जाते हो, तुम्हारा काम भूलना नहीं है, ठीक। इसमें यूज होता है पीसीसी, क्या होता है? पीसीसी। बेटे पीसीसी है पायरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट, क्या बोलेंगे? पायरिडीनियम, पायरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट, पायरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट, ठीक। यानी इसमें सॉल्वेंट कौन सा है? पायरिडीन। सॉल्वेंट कौन सा है? पायरिडीन। दूसरा होता है बेटा जिसको बोलते हैं पीसी, ठीक, प्रियंका चोपड़ा नहीं, ठीक, पीसी मतलब pyridinium chromate, pyridinium chromate, pyridinium chromate, ठीक है दोस्तों। ऐसे होता है पीडीसी, पीडीसी, पीडीसी। बेटा पीडीसी जो होता है ना, पायरिडीनियम डाइक्रोमेट, है ना, पायरिडीनियम, पायरिडीनियम डाइक्रोमेट, डाइक्रोमेट, ठीक। देखो तीनों में पायरिडीनियम आ रहा है, मतलब सॉल्वेंट इज पायरिडीन, तो यहाँ पे वाटर नहीं होता, पीसी, पीसीसी, पीडीसी। ऐसे एक चौथा होता है जोन्स रिएजेंट, जोन्स रिएजेंट, ठीक, that is C R O three and H two S O four, ठीक। ये जो रिएजेंट्स हैं, कभी भी पीसी देखो, पीसीसी देखो, पीडीसी देख लो, ठीक, तो जोन्स रिएजेंट, ये टोन्स मत लिख देना भाई, जोन्स रिएजेंट ये रिएक्शन को एल्डिहाइड कीटोन तक रोकेंगे, उससे आगे नहीं लेके जाएँगे, क्योंकि इसमें वाटर नहीं होता, उससे हमारे पास हाइड्रेशन नहीं होती और उससे फर्दर आगे रिएक्शन नहीं जाता। बोलो क्लियर? पर सर सी आर ओ थ्री ठीक? C R O three plus six state में बेटा। नाउ सर एच डब्ल्यू क्या था? बेटे, इसमें से ना ये तीन मैंने लिखे हैं। इन तीनों में से किसी एक का नाम कॉरेज रिएजेंट है, किसी एक का नाम कॉलिन्स रिएजेंट है, और किसी के एक का नाम कॉलिन सेरेट्स रिएजेंट है। आपने मेरे को बताना है कॉलिन्स रिएजेंट कौन सा होता है, कॉरेज रिएजेंट कौन सा होता है, कॉलिन सेरेट रिएजेंट कौन सा होता है, उसकी कॉम्पोजिशन क्या होती है, ठीक, और इनमें से वो कौन है। कॉम्पोजिशन यानी जैसे मैंने तो पायरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट एक्चुअली फॉर्मूला क्या, ठीक। अब आप बोलोगे सर कहाँ से ढूंढे, क्या क्या पूछा मैंने आपसे? कॉरीज रिएजेंट, पहला कॉरीज रिएजेंट किसको बोलते हैं, ठीक, दूसरा कॉलिन्स रिएजेंट किसको बोलते हैं, तीसरा कॉलिन सैरेट रिएजेंट किसको बोलते हैं, कॉलिन सैरेट या सिंपली सैरेट रिएजेंट किसको बोलते हैं, ठीक, ये तीन। बेटा मेरे को बताने में ना एक सेकंड लगना है, पर मैं वो एक सेकंड खराब नहीं करना चाहता क्योंकि होगा क्या उससे तुम्हें फिर भूल जाएगा। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको पेपर में एज सच पूछा गया है, which of the following is Corey's reagent, नीचे कॉम्पोजिशन दे रखी है। तो मैं नहीं चाहता कि इसको मैं तुम्हें करवाऊं तुम भूल जाओगे, क्योंकि जो तो लॉजिक होते हैं, लॉजिकली तो आप याद रख लेते हो, लॉजिकली आप पोपॉफ रूल करवाया तो तुम भूलेंगे नहीं। अगर तुमने लॉजिक सीख लिया तो तुम्हें पता चल गया अभी जिस साइड हाइड्रोजन ज्यादा है वो कार्बोनाइल के साथ जोड़े रखेंगे, क्यों? इनोलाइजेशन में वहाँ डबल बॉन्ड कैरेक्टर ज्यादा रहेगा, तो ऐसी चीज तो कमिट रह जाएगी। पर प्यारे बच्चों जब हमारे पास कोई लॉजिक नहीं है, अब भैया कॉलिन सेरेट ने ऐसा रीजेंट क्यों बनाया हमारे को क्या पता, ठीक, हम तो सिर्फ ये बता सकते भी इसमें पायरिडीन होने की वजह से आगे नहीं जाता, तो मैं चाहता हूँ इसको आप कमिट करें अपने साथ, ठीक, इसलिए ये आपका एच डब्ल्यू रह गया। आपको मेरे को बताना है पीसीसी क्या, पीडीसी क्या, पीसी क्या, कॉरेज रिएजेंट क्या, कॉलिन्स रिएजेंट क्या, कॉलिन सेरेट रिएजेंट क्या। क्लियर करोगे? बोलो सर कहाँ से मिलेगा? कोई मर्जी बुक देख लो सभी में, ठीक, कोई मर्जी किताब देख लोगे सभी में मिलेगा, हो सकता है एनसीईआरटी में मिल जाए, ठीक, अदरवाइज कोई भी हेल्पिंग बुक में मिलेगा, बाकी जगत गुरु सबके पास है, ठीक, उसकी कोई टेंशन है नहीं, है ना, गूगलाचार्य, ठीक। तो आप आराम से इसको करें और मेरे को बताएँ जरूर, ठीक, ताकि आपके दिमाग में रहे। बोलो यहाँ तक क्लियर हुआ? पर इसमें एक खास बात थोड़ी सी बता देता हूँ, ये तीनों चारों रिएजेंट जो है ना, अगर हमारे पास कोई अल्कोहल है, उसको एल्डिहाइड तक तो रोकेगा ही रोकेगा। पर मज़े की बात बताऊँ ना तो मज़े की बात यह है कि अल्कोहल को तो रोकेगा ही रोकेगा। अल्कोहल को तो रोकेगा ही रोकेगा, अल्कोहल को बनाएगा एल्डिहाइड कीटोन तक, उससे आगे नहीं ले जाएगा। बट ये डबल बॉन्ड को ऑक्सीडाइज नहीं करते। मतलब क्या? मतलब ये कि अगर C H two double bond C H single bond C H two C H two O H है ना, और इस पे तुमने जोन्स रिएजेंट डाला, क्या डाला? जोन्स रिएजेंट। क्या बताया सर ने Jones reagent? C R O three in H two S O four है ना जी? ये ये डबल बॉन्ड को ऑक्सीडाइज नहीं करेगा, ये इसको ऑक्सीडाइज करेगा। ये प्राइमरी अल्कोहल है, प्राइमरी अल्कोहल का क्या बनता है? एल्डिहाइड। तो बेटा इसमें डबल बॉन्ड अपनी जगह एज इट इज रह गया, वो ऑक्सीडाइज नहीं हुआ बच्चे, ठीक, और बाकी पार्ट एल्डिहाइड में चेंज, अभी कार्बोक्सिलिक एसिड में चेंज नहीं होगा। क्लियर? अगर बाई चांस इसमें मैंने KMnO4 रखा होता तो डबल बॉन्ड की भी ऐसी कर देता, ठीक, और साथ ही साथ हमारे पास इसको भी ऑक्सीडाइज कर देता। बोलो समझ में आया बेटा? ठीक, तो इनकी स्पेशलिटी क्या होती है कि डबल बॉन्ड को ओलिफिनिक बॉन्ड बोलते हैं। डबल बॉन्ड को क्या बोलते हैं? ओलिफिनिक बॉन्ड। उसको ये ऑक्सीडाइज नहीं करते रिएजेंट, ये भी फायदा होता है। एल्डिहाइड कीटोन से आगे नहीं ले जाते। तो अगर तुम्हें एल्डिहाइड कीटोन की प्रेपरेशन करनी हो अल्कोहल से, मान लो एल्डिहाइड बनाना हो, क्या करोगे? प्राइमरी अल्कोहल ले लोगे और क्या लगा दोगे? PCC, PDC, PC, Corey's reagent, Collins reagent, Collins Serret reagent, Jones reagent, कोई भी यूज कर लेंगे। रिएक्शन कहां तक रुक जाएगा? एल्डिहाइड तक। अगर कीटोन बनाना है सेकेंडरी अल्कोहल ले लो, टर्शरी अल्कोहल की जरूरत ही नहीं है। बोलो यहां तक समझ में आया? Oxidation of alcohol, was that difficult? ठीक, तो that was very very easy ना। तो बेटा ये तो हो गई ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कोहल, लेकिन ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कोहल का एक खास रिएक्शन तुम्हारे साथ करवा रहा हूं। हेलो, क्लास यहां है, ठीक। अब देखो बेटे, मेरे पास यहां पे है C H three C H two O H. मैंने इसको ऑक्सीडाइज करवाया in the presence of copper 575 kelvin. Very important reaction है बेटे। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री याद है कुछ थोड़ी बहुत? तो आपको एक इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज भी करवाई थी सर ने। लिटिल केदार भाई का नमक हराम मुंशी आलू जरा फीके नमक से पकाता है, C U H G A G A U F. बोला हाइड्रोजन के बाद ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स, और हाइड्रोजन के जस्ट बाद क्या? कॉपर। तो कॉपर क्या हो गया? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। तो जब मैंने कॉपर में इसको हीट किया, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, तो बेटा प्राइमरी अल्कोहल है, प्राइमरी अल्कोहल का क्या बनेगा? एल्डिहाइड। क्या इसमें पानी है?
कॉपर बेचारा अकेला है, पानी के बिना है, तो रिएक्शन कहाँ तक जाएगा? एल्डिहाइड तक। तो इसका क्या बनेगा? C H three C H O. Done, टनाटन, है ना। इसी तरह से मान लो अगर सेकेंडरी अल्कोहल हुआ प्रोपेन टू ऑल, और मैंने कॉपर में इसको हीट किया, टेम्परेचर इसका यही है, ठीक। अभी बोलो क्या बनेगा भाई? अभी बनेगा कीटोन, ठीक, with the same number of carbon. क्या रिएक्शन आगे जाएगा? नहीं जाएगा। मान लो मेरे पास टर्शरी अल्कोहल है, दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट। मेरे पास टर्शरी अल्कोहल है, कॉपर में हीट किया, टेम्परेचर यही था। अभी थोड़ी देर पहले तुम्हें बताया प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी, इसमें सबसे आसानी से ऑक्सीडाइज किसको कर सकते हो? प्राइमरी को। फिर किसको? टर्शरी को ऑक्सीडाइज करना is quite difficult, and copper is a weak oxidising agent, isn't it? सबसे पहला ही तो है, तो it's a very weak oxidising agent. तो टर्शरी अल्कोहल को कॉपर ऑक्सीडाइज नहीं कर पाता है बेटा। क्यों? Copper is a weak oxidising agent. Tertiary alcohol को ऑक्सीडाइज नहीं कर सकता। अगर ऑक्सीडाइज नहीं करेगा तो फिर क्या करेगा? फिर ऐसा है, मेटल जो होते हैं ना, metal, they are also bases, और बेस की प्रेजेंस में क्या होती है? एलिमिनेशन। तो बेटा अगर हमारे पास टर्शरी अल्कोहल है तो कॉपर एलिमिनेशन करता है, यहाँ से OH और यहाँ से H, और बनेगा आइसोब्यूटाइलिन, दुनिया का सबसे इंपॉर्टेंट रिएक्शन। ठीक, कि प्राइमरी अल्कोहल को कॉपर में रखा, एल्डिहाइड बना, सेकेंडरी अल्कोहल को कॉपर में रखा, कीटोन बना, टर्शरी अल्कोहल को कॉपर में रखा, ऑक्सीडेशन नहीं हुई, उल्टा क्या हो गई? Elimination. Because this metal acts as a base, it can act as a base now, क्योंकि ऑक्सीडेशन टर्शरी की is quite tough. What is tough? Because we have to break C to C bond and copper is not able to do that, therefore it will not oxidize tertiary alcohol. Clear भाई? अभी अल्कोहल की जितनी भी ऑक्सीडेशन थी पल्ले पड़ी कि नहीं पड़ी? अच्छे समझ में आई? एक बार दोबारा रिवाइज करवाऊं। Primary alcohol gives us aldehydes, corresponding aldehydes. If reagent contains water, it will give us corresponding acids. ठीक, secondary alcohols on oxidation gives corresponding ketones, but if reagent contains water, it gives non-corresponding acid, and cleavage is governed by Popov's rule. Popov rule कहता है during oxidative cleavage, the smaller alkyl group preferably remains with carbonyl part.
या the carbon which is having more alpha hydrogens will remain with carbonyl part. ठीक है जी, बाकी को क्लीव कर देंगे। टर्शरी में अगर ऑक्सीडेशन करो तो टर्शरी में पहले ऑक्सीडेशन डिफिकल्ट है और पहले ही नॉन कॉरेस्पॉन्डिंग कीटोन बनेंगे, ठीक, और रिएजेंट में पानी हुआ तो नॉन कॉरेस्पॉन्डिंग एसिड बन जाएँगे। समझ में आई? और अगर मेरे को इस रिएक्शन को एल्डिहाइड कीटोन तक रखना है तो हमारे को वाटर नहीं डालना है, इसलिए हम उसमें PCC, PDC, PCC, Collins reagent, Collins Serret reagent, Jones reagent, ऐसे रिएजेंट्स का यूज करके एल्डिहाइड कीटोन तक रोक सकते हैं। और जिन रिएजेंट में वाटर हो like KMnO4, like potassium dichromate, like HNO3, वो रिएक्शन एल्डिहाइड कीटोन तक नहीं रुकते, वो डायरेक्ट कार्बोक्सिलिक एसिड देते हैं। ठीक, और कॉपर की प्रेजेंस में हम प्राइमरी अल्कोहल को तो एल्डिहाइड बना देते हैं, सेकेंडरी अल्कोहल को तो कीटोन बना देते हैं, पर tertiary alcohol can not be oxidised by copper because copper is a weak oxidizing agent and tertiary alcohols can be oxidized with the difficulty. Therefore, it will not be oxidized by a weak oxidizing agent like copper. In spite, it works as a base and gives us elimination. Got it or not? लेकिन अल्कोहल की ऑक्सीडेशन हो गई बेटा, इसी में कार्बोक्सिलिक एसिड की प्रेपरेशन भी हो गई, हो गई कि नहीं? इसी में एल्डिहाइड कीटोन की प्रेपरेशन हुई कि नहीं? कि एल्डिहाइड कीटोन बनाना चाहोगे क्या करोगे? पीसीसी वगैरह, है ना। पर इसी में एक और खास बात हुई, एल्डिहाइड कीटोन की भी तो ऑक्सीडेशन हो गई, हो गई कि नहीं? कि एल्डिहाइड जो होंगे they will give carboxylic acid with same number of carbon, but ketone will give non-corresponding acid and cleavage is governed by Popoff rule. Clear है? यानी ये भी क्लियर हो गया कि एल्डिहाइड कीटोन की ऑक्सीडाइज करें तो क्या करेंगे? बोला एसिड बनाएँगे, एल्डिहाइड का सेम नंबर कार्बन वाला, कीटोन का डिफरेंट नंबर कार्बन वाला, और कीटोन में कौन सा रूल लगा देंगे? Popoff rule. एल्डिहाइड में तो वैसे ही सेम नंबर कार्बन वाला एसिड बनना। बोलो क्लियर? पर एक बात नहीं समझ में आ रही यार, मेरे को लगता है तुम उस पर ज्यादा लाइट डाल सकोगे। अगर मान लो मेरे पास एक है aldehyde C H three C H double bond O और दूसरा है ketone C H three C C H three double bond O, क्या मुझे बता सकोगे इसमें से किस चीज को मैं ज्यादा आसानी से ऑक्सीडाइज कर सकता हूं? मेरे साथ रह के इंटेलिजेंट हो गए तुम, है ना? Yes, aldehydes can be easily oxidise. अगर मैं ऑक्सीडेशन की ईज बोलता हूं, ऑक्सीडेशन की ईज, ठीक, तो aldehydes can be easily oxidised than that of ketone. The reason, Yes, we have to only break C to H bond. ठीक, इसलिए aldehydes can be oxidized, can be oxidized by oxidized by weak oxidizing agents, weak oxidizing agents जो कि कीटोन को नहीं कर सकते, and they serve as a test between aldehyde and ketones. तो यहाँ एल्डिहाइड कीटोन के टेस्ट भी देखते हैं भाई। Let we see the test of aldehyde ketones. Weak oxidizing agent कौन कौन से होते हैं हमारे पास बेटा? Fehling solution, Benedict solution and Tollens reagent. ठीक, अभी ध्यान से सुनने का, ध्यान से समझने का, बिल्कुल दिमाग पे जोर नहीं डालने का। It is very easy. Ketone को अगर मैं बोलूं टोलेंस रिएजेंट, तो Tollens reagent test, Tollens reagent ये कीटोन नहीं देगा, ये सिर्फ एल्डिहाइड ही देगा। ऐसे ही बेटा हमारे पास आ जाता है Fehling solution test, Fehling's solution test, वो भी एल्डिहाइड देगा। ऐसे ही हमारे पास आ जाता है बेटा Benedict solution test, Benedict solution test, वो भी सिर्फ एल्डिहाइड देगा, कीटोन नहीं देगा। यहां से हम कीटोन और एल्डिहाइड को सेपरेट आउट कर सकते हैं प्यारे बच्चों। जैसे मेरे प्यारे प्यारे बच्चों जरा इधर थोड़ा ध्यान देंगे तो हो सकता है हमारे को समझ में आ जाए। मान लो मेरे पास है C H three C H O, aldehyde है कोई, कीटोन का तो खत्म हो गया, कीटोन तो सिर्फ हमारे को क्या, पोपॉफ रूल, बस। कीटोन की ऑक्सीडेशन में सिर्फ क्या बनेंगे, एसिड, और यूज क्या होगा, पोपॉफ रूल, खत्म बात। कीटोन की ऑक्सीडेशन पर है और कोई है ही नहीं। एल्डिहाइड की ऑक्सीडेशन इजी है, इसलिए ये छोटे-छोटे रिएजेंट के साथ भी बिजी है, तो हम उसको आराम से कर सकते हैं। अब हमने यहां पे यूज किया प्यारे बच्चों टोलेंस रिएजेंट। क्या यूज किया? Tollens reagent. Now what the hell is Tollens reagent? बेटा टोलेंस रिएजेंट हम बोलते हैं alkaline AgNO3, alkaline solution of AgNO3, alkaline solution of AgNO3, it is called as Tollens reagent. कभी-कभी हम इसको ऐसे भी लिख देते हैं AgNH3 का whole twice OH, this also represents Tollens reagent. कभी-कभी गुस्सा चढ़ा हो तो हम ऐसे भी लिख देते हैं Ag2O भाड़ में जाओ, वो भी टोलेंस रिएजेंट। और कभी मेरी तरह गुस्से में हो तो सिंपली Ag1 positive लिख के भी चला देते होते हैं।
This all represents Tollens reagent. Basically, Tollens reagent is alkaline solution of silver one positive. And you very well know that silver is an oxidizing agent. Remember that electrochemical series again. Little Kedar भाई का नमक हराम मुंशी आलू जरा फीके नमक से पकाता है C U H G A G. तो Ag is an oxidizing agent and is stronger than that of copper. Clear? तो बेटा ये इसको ऑक्सीडाइज करता है। अगर इसको ऑक्सीडाइज करेगा क्या बनाएगा? एसिड। एसिड तो बनाएगा, डेफिनेटली बनाएगा, पर बेटा सोल्यूशन कैसी है? एल्केलाइन। तो क्या यहाँ एसिड बचेगा? एसिड और बेस तो क्या करेंगे? रिएक्ट ही कर जाएँगे। रिएक्ट करेंगे तो यहाँ क्या बन जाएगा? सॉल्ट। क्या बन जाएगा? सॉल्ट। तो यहाँ पे हमें एसिड का सॉल्ट मिल जाएगा। अब अगर यहाँ पे मैंने अमोनियम क्लोराइड डाला होगा या अमोनियम हाइड्रोक्साइड डाला होगा एज अ बेस, तो यहाँ पे अमोनियम सॉल्ट मिल जाएगा। यार सोडियम हाइड्रोक्साइड डाला होगा, सोडियम सॉल्ट मिल जाएगा। सॉल्ट मिलना है, पर होना क्या है कि सिल्वर की प्रेसिपिटेशन हो जानी है। सिल्वर वन पॉजिटिव से क्या बन जाएगा? सिल्वर। इसको बोलते हैं सिल्वर मिरर टेस्ट। क्या बोलते हैं? Silver mirror test. तो टोलेंस रिएजेंट हमें सिल्वर मिरर टेस्ट देता है। अगर कोई भी एल्डिहाइड होगा और कीटोन होगा, डिफरेंशिएट करना, टोलेंस रिएजेंट डालना। जैसे टोलेंस रिएजेंट डालोगे, अगर सिल्वर मिरर की प्रेपरेशन हो जाएगी तो समझ लेना, मतलब सिल्वर की प्रेसिपिटेशन होगी, सिल्वर मिरर बन गया। सिल्वर मिरर मतलब सिल्वर की एक परत सी बन गई, तो समझ लेने का कि ये क्या है, एल्डिहाइड है, क्योंकि कीटोन तो ये रिएक्शन देगा ही नहीं। बेटा पुराने समय में ना जो शीशे होते थे ना, ये राजा महाराजाओं के पास होते थे, अमीर आदमियों के पास होते थे। मेरे जैसे लोग तो पानी में देख के यूँ यूँ कर लेते थे, है ना। या बाल ही, आपने देखा पुराने समय के लोग बाल ही नहीं रखते थे, इतने छोटे छोटे रखते थे। क्यों? बनाने के लिए कुछ है ही नहीं, है ना भाई, शीशे तो है ही नहीं। तो शीशे बहुत अमीर आदमियों के पास होते थे, क्यों? ऐसे ही बनाए जाते थे बेटा। क्या होता था, ग्लूकोज होता है ना, glucose, glucose is an aldose, उसमें एल्डिहाइड ग्रुप होता है। तो विंडो पेन वाला शीशा होता है ना, वो प्लेन शीशा लिया है ना, उस प्लेन शीशा के ऊपर ग्लूकोज की स्लरी चढ़ा देते हैं, ग्लूकोज की स्लरी, और उसके ऊपर टोलेंस रिएजेंट ऐसे लगा देते हैं, ठीक। वो रिएक्ट करता है, सिल्वर मिरर की प्रेपरेशन हो जाती है, उसके ऊपर सिल्वरिंग हो जाती है। फिर उसको धोते हैं, यानी सॉल्ट वॉल्ट निकल गया, फिर उसके पान में डालने वाला एक कत्था आता है, है ना, ब्राउन से कलर का, वो उसके ऊपर पोत देते हैं ताकि वो सिल्वरिंग बाहर निकले नहीं। पुराने समय में ऐसे शीशे बनाए जाते थे। अब तो सिंथेटिक कोटिंग आ गई, तो मेरे तुम्हारे जैसे के पास भी शीशे हैं भाई, है ना, क्लियर। लेकिन उस समय शीशे सिर्फ किसके पास थे? अमीर आदमी के पास, क्योंकि ऐसे बनाए जाते थे, ठीक। तो देखो हम कितने अमीर हैं, हम कितनी बार टोलेंस रीजेंट कर लेते हैं, है ना भाई, टोलेंस रीजेंट टेस्ट कितनी बार कर लेते हैं। तो Tollens reagent test is only for aldehydes, not for ketone. कल को बोला compound A gives Tollens reagent, कान खड़े हो गए, बोला एल्डिहाइड। समझ में आई बात?
ऐसे ही प्यारे बच्चों, हमारे पास अगला रिएजेंट इसमें यूज होता है जिसको बोलते हैं फेलिंग सॉल्यूशन। क्या बोलते हैं? Fehling solution, Fehling solution test. ठीक, अब फेलिंग सॉल्यूशन क्या होता है बेटा? फेलिंग सॉल्यूशन में दो पार्ट होते हैं। पहला पार्ट फेलिंग ए, फेलिंग ए बेटा फेल, फेलिंग ए होता है एल्कलाइन कॉपर सल्फेट। अभी एल्डिहाइड कीटोन का चैप्टर चल रहा है दोस्तों, समझ में आई बात? Distinguishing between aldehyde and ketone कर रहे हैं, ऑक्सीडेशन ऑफ एल्डिहाइड्स, है ना। तो Fehling A is alkaline copper sulphate, और जो फेलिंग बी है, फेलिंग बी है बेटा वो होता है रोशेल सॉल्ट, रोशेल सॉल्ट। बेटा रोशेल सॉल्ट नाम से बड़ा अंग्रेजी सा लगता है ना, it is sodium potassium tartrate. Rochelle salt क्या होता है? Sodium potassium tartrate, sodium potassium tartrate, ठीक, सोडियम पोटाशियम टार्ट्रेट। सर वो अंग्रेजी वाला ही ठीक था, है ना। सोडियम पोटाशियम टार्ट्रेट है ना, ये कुछ नहीं, ग्रीक सा नाम लगता है ना भाई, कुछ नहीं। सोडियम पोटाशियम टार्ट्रेट यानी टार्ट्रिक एसिड का सोडियम पोटाशियम सॉल्ट, यानी हमने कभी जिंदगी में टार्ट्रिक एसिड बना के दिखाया था तुम्हारे को, कहां पर? ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म में। ये टार्ट्रिक एसिड है, इसका सोडियम पोटाशियम सॉल्ट, ये फेलिंग बी है दोस्तों, दिस इज फेलिंग बी। तो फेलिंग ए फेलिंग बी ये दो चीजें होती हैं, इससे मिलके बनता फेलिंग सॉल्यूशन। कुछ नहीं, इसमें ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या है? Copper two positive. Oxidising agent क्या है? कॉपर टू पॉजिटिव। इसको ऑक्सीडाइज करेगा, इसको ऑक्सीडाइज करके क्या बनाएगा? अगेन सॉल्ट, अगेन सॉल्ट, क्योंकि एसिड बनाना है और मीडियम कैसा है? एल्कलाइन। तो एसिड एल्कलाइन मीडियम में एसिड तो नहीं रहेगा, क्या बनाएगा? इसका भी सॉल्ट बना देंगे, ठीक, और साथ में बन जाएगा C U two O red colour का प्रेसिपिटेट, ठीक, कैसे कलर का? रेड कलर का प्रेसिपिटेट। तो अगर फेलिंग सॉल्यूशन डाल करके रेड कलर आ जाता है प्यारे बच्चों, तो समझ लेना है कि हमारे पास क्या है, हमारे पास एल्डिहाइड प्रेजेंट है। ये एल्डिहाइड्स का टेस्ट होता है, ठीक है। सर एक बात बताओ यार, कॉपर तो चलो काम आ गया, कॉपर का ये बना, ये रोशल सॉल्ट क्या कर रहा है? What is the function of Rochelle salt और फेलिंग बी? फेलिंग बी का फंक्शन क्या होता है? ध्यान से सुन लेने का, समझ लेने का, भूलना तुम्हारा जन्म सिद्ध अधिकार है। तो हमारे पास यहां पे फेलिंग बी का काम बता रहे हैं। देखो बेटे, अगर ऐसा हुआ, ये एल्कलाइन मीडियम में है, तो ऐसा हो सकता है कॉपर का क्या बन जाए? हाइड्रोक्साइड। कॉपर का हाइड्रोक्साइड अगर प्रेसिपिटेट हो गया तो रिएक्शन क्या छुनछुना करेगा।
कॉपर अगर रिएक्ट कर गया, कॉपर आयंस रिएक्ट कर गया किसके साथ? बेस के साथ। कॉपर आयंस पॉजिटिव चार्ज और बेस नेगेटिव, तो वो आपस में रिएक्ट करके क्या बना सकते हैं? प्रेसिपिटेट ऑफ कॉपर हाइड्रोक्साइड। तो रिएक्शन नहीं होगा। इसलिए हम इसमें पहले ये डालते हैं, ये कॉपर आयंस के साथ इंक्लूजन कॉम्प्लेक्स बना के रखता है ताकि वो प्रेसिपिटेट ना होने पाए। तो हम बोलेंगे कि Fehling B forms an inclusion complex, inclusion complex with copper ions, with copper ions, so that, so that they should not be, they should not be precipitated, precipitated as copper hydroxide, copper hydroxide. तो बेटा फेलिंग बी का काम क्या है? एक इंक्लूजन कॉम्प्लेक्स, एक कॉम्प्लेक्स बनाना कॉपर आयंस के साथ, ताकि कॉपर आयंस अवेलेबल रहें बेटा, वो कहीं प्रेसिपिटेट हो करके अवेलेबिलिटी खत्म ना कर दें। इस वजह से बेटे हम यहाँ पे फेलिंग बी डालते हैं ताकि वो कॉपर टू पॉजिटिव अवेलेबल रखें। बोलो क्लियर हो गया कि नहीं? समझ में आया? तो फेलिंग सॉल्यूशन टेस्ट भी हो गया। ऐसे ही बेटा तीसरा टेस्ट होता है बेनेडिक्ट सॉल्यूशन टेस्ट। क्या होता है? बेनेडिक्ट सॉल्यूशन टेस्ट। अब आप मेरे को बोलो सर बेनेडिक्ट सॉल्यूशन क्या हुआ? बेटा बेनेडिक्ट सॉल्यूशन भी यही है, बेनेडिक्ट सॉल्यूशन। बेटा इसके भी दो पार्ट हैं, ठीक। पहला बेनेडिक्ट ए, बेनेडिक्ट ए, और मजे की बात बताऊं, बेनेडिक्ट ए वही है जो फेलिंग ए था, ठीक। अल्कलाइन कॉपर सल्फेट, ठीक। बेनेडिक्ट बी, जो बेनेडिक्ट बी है जिसने इसको प्रेसिपिटेट बनने होने से रोकना है, यहाँ पे रोशेल सॉल्ट टार्ट्रेट था, यहाँ सिट्रेट यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं? सिट्रेट। बेटा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट वही, कंडीशन वही, तो रिएक्शन भी वही, रिएक्शन थोड़ी चेंज हो जाएगा। तो ऑब्वियस सी बात है कि हमारे पास, हमारे पास यहाँ पे बनना क्या है, वही जो हम अभी तक बनाते आए, C H three C O O negative, जितना कार्बन था उतने कार्बन का सॉल्ट, और plus C U two O, red red go to bed. बोलो समझ में आया? क्लियर? तो ऐसे Fehling solution test, Benedict solution test और या फिर टोलेंस रिएजेंट टेस्ट, ये किसके लिए हो गए? एल्डिहाइड्स के लिए। कीटोन ये रिएक्शंस नहीं देते। तो अगर तुम्हें बोल दिया कि compound A reacts with Fehling solution to give red colour, जोर से चीखना, बोलना एल्डिहाइड, ठीक। और अगर बोल दिया टोलेंस रिएजेंट, तब भी चीखना।
तो तुम्हें क्या लगता खत्म हो गया? समझ में आए कि नहीं? अब अगली बात देखो जरा बेटा, हमारे पास ना एक एल्डिहाइड की बात कर रहे हैं, एल्डिहाइड को ऑक्सीडाइज कर रहे हैं, एल्डिहाइड को ऑक्सीडाइज कर रहे हैं तो एक एल्डिहाइड है बेंजाल्डिहाइड। कैसा? बेंजाल्डिहाइड। ये बेंजाल्डिहाइड को बेंजीन रिंग की वजह से ऑक्सीडाइज करना मुश्किल हो जाएगा। क्यों? यहाँ डबल बॉन्ड करेक्टर आ जाएगा भाई, रीजोनेंस की वजह से, है ना। So it is difficult to oxidise. तो बेटा this can give Tollens reagent test. ये टोलेंस रिएजेंट टेस्ट तो देगा बेंजाल्डिहाइड, एल्डिहाइड है, एल्डिहाइड को तीनों टेस्ट देने चाहिए, बट ये टोलेंस रिएजेंट टेस्ट देता है, ये फेलिंग सॉल्यूशन या बेनेडिक्ट सॉल्यूशन के साथ फेल कर जाता है। It does not give Fehling solution और बेनेडिक्ट सॉल्यूशन टेस्ट। अब देखो कितना मजा आया, बोला compound A gives Tollens reagent test but does not response to Fehling solution. वहीं पता चल गया बेंजाल्डिहाइड है, दूसरी चीज सोचने की जरूरत ही नहीं है। आगे कैनिजेरो के साथ इसको जोड़ते हैं बच्चे, ये पूरा आपको ना केस स्टडी टाइप क्वेश्चन होता है ना, वैसे वाला आता है, बोलते कंपाउंड ए है मेरे पास विद मॉलिक्यूलर फार्मूला दिस, ठीक, बोलता है ये फेलिंग सॉल्यूशन के साथ रिएक्ट नहीं करता है, बट टोलेंस रिएजेंट का ये सिल्वर मिरर दे देता है और फिर फर्दर उसके रिएक्शन दे देते हैं। तो बेटा जो एल्डिहाइड, जो देखो पहली बात, अगर कोई टोलेंस रिएजेंट दे रहा है तो ऑब्वियसली कीटोन तो है नहीं, कीटोन की पर्ची तो फाड़ दी हमने, ठीक। अगर टोलेंस रिएजेंट दे रहा है तो एल्डिहाइड तो है ही है, और अगर फेलिंग सॉल्यूशन भी दे रहा है तो कोई भी एल्डिहाइड हो सकता है, बट अगर फेलिंग सॉल्यूशन नहीं दे रहा है तो बेंजाल्डिहाइड है। अब ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए, ये क्वेश्चन आएगा पेपर में कि benzaldehyde is an aldehyde but it fails to give Fehling solution test और Benedict solution test and gives Tollens reagent test. बोलना टोलेंस रिएजेंट में हमारा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या है? सिल्वर, और सिल्वर का रिडक्शन पोटेंशियल हमारे पास होता है 0.8 वोल्ट्स, और यहाँ पे फेलिंग सॉल्यूशन में ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या है? कॉपर। इसका E degree copper 2 positive to copper, reduction potential is my 0.34 volts. So obviously silver is an oxidizing, stronger oxidizing agent. आपको ये याद रखने की जरूरत नहीं है, याद रह जाए तो बहुत अच्छी बात है, क्वेश्चन का आंसर और अच्छे से मिल जाता है कि सिल्वर जो होता है वो एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है as compare to copper. Clear जी? इसलिए बेंजाल्डिहाइड जिसको ऑक्सीडाइज करना थोड़ा मुश्किल होगा ड्यू टू बेंजीन रिंग, इस वजह से टोलेंस रिएजेंट जो stronger oxidising agent silver contain करता है वो तो इसको ऑक्सीडाइज कर देता है, लेकिन फेलिंग सॉल्यूशन या बेनेडिक्ट सॉल्यूशन फेल कर जाते हैं इसको ऑक्सीडाइज करने में। बोलो बेटे क्लियर? तो एल्डिहाइड कीटोन की ऑक्सीडेशन भी समझ में आई कि नहीं आई?
पता चला? हेलो हेलो, क्या बोलते हो, समझ में आ रही है बात? अब देखो बेटे, वैसे तो एनसीईआरटी इतना ही बोलती, पर अपन को ना एक मैं और थोड़ा सा आपको ज्ञान देना चाहता हूं, है ना, ज्ञान पेलना मेरे वैसी आदत है, ठीक। तो एक होता है सिलेनियम ऑक्साइड, सिलेनियम ऑक्साइड अब वेल नोन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, एल्डिहाइड कीटोन में आता है, एक्टिव मिथाइलिन ग्रुप की ऑक्सीडेशन करता है। किसकी? एक्टिव मिथाइलिन ग्रुप। आगे चलू ना, एक ये याद रखना, थोड़ा सा दिमाग में रखना, ज्यादा आजकल नहीं पूछा जाता, पुराने समय में तो बहुत ज्यादा आता था। Selenium oxide oxidizes, oxidizes active methylene group, methylene group. Sir active methylene group क्या होता है? अरे टेंशन किस बात की, हम है ना। देखो बच्चे, C H three C double bond O H है ना जी, सी एच ओ का अगला जो सी एच टू होगा उसको एक्टिव मिथाइलिन बोलते हैं। सी डबल बॉन्ड के अगले सी एच टू को एक्टिव मिथाइलिन बोलते हैं, तो एक्टिव मिथाइलिन है। अगर मैं कभी भी इसमें सिलेनियम ऑक्साइड लगाऊंगा तो ये इस ग्रुप को भी क्या कर देगा, ऑक्सीडाइज कर देगा, ठीक, किसमें, एल्डिहाइड में। यानी यहां पे भी सी एच ओ, यहां पे भी सी एच ओ, और बन गया हमारे पास सी एच ओ सी एच ओ, ठीक। इथेन डायल, या जिसको बोलते हैं ग्लाइऑक्सल, ग्लाइऑक्सल इथेन डायल, समझे? जैसे देखो मेरे पास था C H three C H two C double bond O H, क्या इसमें एक्टिव मिथाइलिन ग्रुप है? ऑब्वियसली है जी, ये एक्टिव मिथाइलिन ग्रुप है। अगर ये एक्टिव मिथाइलिन ग्रुप है तो C H three C double bond O C H O, methyl glyoxal, क्या बन गया? मिथाइल ग्लाइऑक्सल। ग्लाइऑक्सल में मिथाइल लग गया ना, तो क्या बोलोगे इसको? मिथाइल ग्लाइऑक्सल। बोलो बच्चे समझ में आ गया? पता चला? मान लो मेरे पास ऐसा है, कैसा है? कुछ कुछ ऐसा है। अब इसका रिएक्शन पूछा है, क्या यहां पे एक्टिव मिथाइलिन ग्रुप है? है ही नहीं। मिथाइलिन होता है सी एच टू, मिथाइलिन क्या होता है? क्या यहां पे सी एच टू है? एक्टिव मिथाइलिन नहीं है।
समझ में आया? एक्टिव मिथाइलिन यानी सी डबल बॉन्ड से अगला C H two C H two यहाँ सी एच थ्री है सर। अरे सी एच थ्री में सी एच टू तो है ही है ना। समझ रहे मेरी बात? अगर कल को मैं ऐसे बोल देता हूँ C H three C H C double bond O और आगे इसी तरह से दे दिया एच या यहाँ पे सी यहाँ पे कीटोन भी हो सकता है। कीटोन का अगला active methylene group is oxidized by this is called as active methylene it is oxidized by selenium oxide तो ज़िंदगी में जब सिलेनियम ऑक्साइड देखोगे ना तो ये क्या काम करेगा? एक्टिव मिथाइलिन ग्रुप को ऑक्सीडाइज करेगा। बोलो बच्चे, समझ में आया कि नहीं आया? कोई दिक्कत, कोई परेशानी? तो बेटा आपको एल्कोहल की ऑक्सीडेशन समझ में आई? हाँ जी। एल्डिहाइड की फॉर्मेशन समझ में आई? कीटोन की फॉर्मेशन समझ में आई? कार्बोक्सिलिक एसिड की फॉर्मेशन समझ में आई? कॉपर की प्रेजेंस में ऑक्सीडेशन समझ में आई? एल्डिहाइड कीटोन की ऑक्सीडेशन समझ में आई? एल्डिहाइड कीटोन के टेस्ट समझ में आए? Fehling solution test Fehling Benedict solution test and Tollens reagent test समझ में आया? सिलेनियम ऑक्साइड समझ में आया? अब जब कर ही रहे हैं तो चलो फिनोल की भी ऑक्सीडेशन साथ में खत्म कर देते हैं ना भाई। ऑक्सीडेशन का पवाड़ा ही खत्म। ठीक? तो चलो जी, हमने अल्कोहल की ऑक्सीडेशन कर ली, उसमें हमने एल्डिहाइड की भी कर ली, उसमें हमने एल्डिहाइड के रिएक्शन भी कर लिए, एल्डिहाइड की फॉर्मेशन भी कर ली। अब हम बात करेंगे oxidation of phenol. Oxidation of phenol. देखो प्यारे बच्चों, बहुत ही ध्यान से समझना, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है मेरे पास ऑक्सीडेशन ऑफ़ फिनोल। एक क्वेश्चन आता है, कहते जी फिनोल कलरलेस होते हैं but on standing turns dark, why? Question क्या है? Phenols, phenols are colourless but on standing turns dark, why? देखो बेटा, अगर मैं फिनोल की ऑक्सीडेशन करूँ, ये लो जी, ये मेरे पास फिनोल था, पहले तो मान लो मैं इसकी ऑक्सीडेशन करना चाहता हूँ ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की प्रेजेंस में। मान लो मेरे पास ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लगा दिया K two C R two K two C R two O seven या के एम एन ओ फोर और हीट कर दिया इसको और जज्बात में बह गए, यानी अनकंट्रोल्ड ऑक्सीडेशन, अनकंट्रोल्ड, अनकंट्रोल्ड अगर ऑक्सीडेशन हो गई तो बेटा यहाँ बनेगा black tarry mass, black tarry mass. Sir ये क्या चीज है? टेरी मास, धूप देखी कभी? धूप सूरज वाली नहीं, भगवान को चढ़ाने वाली है ना, धूप धूप है ना, चिपचिपा सा मांस होता है कि नहीं, ब्लैक कलर का होता है कि नहीं? That is black tarry mass, that is black tarry mass. ठीक है जी। तो बेटा जी ऐसा ही ब्लैक टेरी मास, इसका कोई फॉर्मूला नहीं हो सकता क्योंकि it is mixture, number of compounds का मिक्सचर है। ठीक, तो अगर हमने अनकंट्रोल्ड ऑक्सीडेशन कर दी तो बेटा आंसर क्या आएगा? ब्लैक टेरी मास। लेकिन अगर हमने अपने जज्बात पे कंट्रोल पा लिया, ठीक है जी, मान लो आपने इसको कंट्रोल कर लिया, अगर मान लो आपने इसको कंट्रोल कर लिया है ना, कैसे? हीटिंग नहीं की भाई, हल्की हल्की वार्मिंग की, तो बेटे ये एक सेकेंडरी अल्कोहल है, है कि नहीं? फिनोल इज सेकेंडरी और नॉट? सेकेंडरी का क्या बनता है? कीटोन। तो इसका कीटोन तो बनेगा, बट कुछ इस तरह का, इसको बोलेंगे बेंजोक्विनोन। क्या बोलेंगे? Benzoquinone. Very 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 important, benzoquinone. मजे की बात बताऊं, एनिलीन का भी अगर हम ऑक्सीडेशन करें तो ऐसे ही, एनिलीन की अगर पोटेशियम डाइक्रोमेट में हमने जज्बात खो दिए तो हम बोलते हैं एनिलीन ब्लैक। क्या बोलते हैं? Aniline black, that is again black tarry mass. और अगर उसको भी हमने कंट्रोल किया तो बेंजोक्विनोन, सेम प्रोडक्ट, एनिलीन से भी सेम प्रोडक्ट। क्लियर? हाँ, अब बहुत ध्यान से सुनना, और जो चीज बोल रहा हूं ना इसको बहुत ध्यान से अपने दोस्तों से इसका फॉर्मूला पता करके कर, करवा दोगे ना, वो ही बहुत है मेरे लिए। आना तो उनको क्या है, उनसे सिर्फ फॉर्मूला पूछ लेना इस चीज का। ठीक, किस चीज का? बोलना फिनोक्विनोन का फॉर्मूला बता दो। किसका? फिनोक्विनोन का फॉर्मूला अपने टीचरों से पूछ के बता दो। फिनोक्विनोन क्या होता है। मान लो हमने की इसकी एरियल ऑक्सीडेशन, क्या की? एरियल ऑक्सीडेशन। क्योंकि बेटा ऊपर जो क्वेश्चन दिया ना मैंने, ठीक, ऊपर क्वेश्चन जो दिया मैंने वो बोला on standing phenols are colourless but on standing turns dark. Standing में हमने हीट तो नहीं किया, कोई ऑक्सीडाइजिंग एजेंट तो नहीं लगाया, तो एयर की प्रेजेंस में हुई होगी, तो दैट इज एरियल ऑक्सीडेशन। अब इसका आंसर क्या है? हम बोलते हैं phenols are colourless but on standing turns dark because in atmosphere, in atmosphere there aerial oxidation, air की प्रेजेंस में aerial oxidation takes place, takes place, ठीक। So due to benzoquinone, due to benzoquinone formed, benzoquinone formed, color turns dark, color turns dark. ठीक है जी। अगर आपको बोला कि भी ये डार्क क्यों हो जाते हैं पड़े पड़े, बोलना इसमें बेंजोक्विनोन बन जाती है ऑक्सीडेशन होकर के, और बेंजोक्विनोन की वजह से कलर डार्क हो जाता है। पर बेटा ध्यान से सुनना मेरी बात अच्छे से, अगर तुमसे कंपटीशन में पूछा कि भाई एरियल ऑक्सीडेशन का प्रोडक्ट क्या है ये बताओ, it is not benzoquinone. Aerial oxidation का प्रोडक्ट होता है फिनोक्विनोन। एरियल ऑक्सीडेशन का प्रोडक्ट क्या होता है? फिनोक्विनोन। अब फिनोक्विनोन होती क्या है? मैंने बोला फॉर्मूला पूछ के बताना अपने दोस्तों से, ठीक। देखो ध्यान देना इधर, फिनोल की ऑक्सीडेशन हमेशा बेंजोक्विनोन ही देती है बेटा, लेकिन एयर में ये ज्यादा ऑक्सीडाइज नहीं होगी, एयर कोई बहुत स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट नहीं, कुछ फिनोल रह जाएगा और कुछ क्या रह जाएगा, बेंजोक्विनोन। कुछ फिनोल रह गया, कुछ बेंजोक्विनोन, और इसमें बन जाएगी हाइड्रोजन बॉन्डिंग। ये जो चीज बनी फिनोल प्लस बेंजोक्विनोन, इसको बोलते हैं फिनोक्विनोन। क्या बोलते हैं? फिनोक्विनोन। तो एरियल ऑक्सीडेशन का प्रोडक्ट पूछें तो क्या बोलोगे? फिनोक्विनोन, ये वाला। लेकिन कलर फिनोल की वजह से थोड़ी, कलर तो इसकी वजह से डार्क हुआ ना, ऑक्सीडेशन का प्रोडक्ट तो ये है, ये तो एज इट इज बचा रह गया था। तो कलर जो डार्क हुआ वो किसकी वजह से हुआ? बेंजोक्विनोन की वजह से जो बनी है। Phenoquinone is nothing, it is hydrogen bonded benzoquinone and phenol. Phenol और बेंजोक्विनोन का जो हाइड्रोजन बॉन्डेड कॉम्प्लेक्स बनता है उसको हम फिनोक्विनोन कहते हैं। बोलो क्लियर हो गया? तो फिनोल की ये वाली ऑक्सीडेशन भी समझ में आती है। एक लास्ट ऑक्सीडेशन करते हैं। लास्ट ऑक्सीडेशन हमारे पास होती है।
Albe's persulphate oxidation, Albe's persulphate oxidation, Albe's persulphate oxidation. बेटा पर सल्फेट यानी पर सल्फेट की प्रेजेंस में K two S two O eight, ये पर सल्फेट हो गया। K two S two O eight persulphate, potassium persulphate. कुछ नहीं है यार, फिनोल था, इसके फिनोल के और दो पोजीशन पे ऑक्सीडाइज हो जाएगी, इसको बोलेंगे कैटिकोल। क्या बोलेंगे? कैटिकोल। और या फिर पैरा पोजीशन हो जाएगी ऑक्सीडाइज, जिसको हम बोलते हैं क्यूनोल। बेटा रट्टा मत मारना, क्विन का मतलब होता है फोर्थ पोजीशन, क्विन का मतलब फोर्थ पोजीशन, क्यूनोल मतलब फोर्थ पोजीशन पे ओल। तो बेंजो क्यूनोन, क्यूनोन चौथे पोजीशन पे ओन, क्या चौथी पोजीशन पे ओन है? एक दूसरे से चौथी पोजीशन पे ओन है, इसलिए इसको क्यूनोन बोला। और बेंजीन से बना था बेंजो क्यूनोन बोला। यहाँ पे हमने दोनों चौथी पोजीशन पे क्या है? ओ एच, तो क्यूनोल बोला। तो बेटा एल्ब्स पर सल्फेट ऑक्सीडेशन में K two S two O eight का हम यूज करते हैं प्यारे बच्चों, जिससे हमारे पास बन जाता है कैटिकोल और या फिर क्यूनोल। तो फिनोल की ऑक्सीडेशन तुम्हारे सामने है, समझ में आई है कि फिनोल जो होता है in the presence of potassium dichromate and uncontrolled oxidation अगर करेंगे तो ब्लैक टेरी मास, थोड़ा कंट्रोल कर लेंगे तो benzoquinone, aerial oxidation gives us phenoquinone, which is actually nothing, that is benzoquinone hydrogen bonded with remaining phenol, and the color turns dark due to this formation of benzoquinone. And if we use persulfate, it is L persulfate oxidation, it gives us quinol or catechol. So this is all about the oxidation part. ठीक, अमीन्स की ऑक्सीडेशन अलग होती है, वो अलग से करवाएँगे आपको बाद। ठीक, अदरवाइज इस चैप्टर में, इस पार्ट में, आज के पार्ट में आपको ना केवल अल्कोहल की ऑक्सीडेशन करवाई गई, बल्कि एल्डिहाइड कीटोन की ऑक्सीडेशन भी करवाई। कीटोन में हमेशा याद रखना इसकी ऑक्सीडेशन में कौन सा रूल लगता है, पोपॉफ रूल, है ना। और पोपॉफ रूल क्या होता है, बोला जिस कार्बन में ज्यादा हाइड्रोजन है वो कीटोन के साथ रहेगा या कार्बोनाइल पार्ट के साथ रहेगा और दूसरा पार्ट टूट जाएगा। ठीक, आपने उसको छोटा अल्काइल ग्रुप इसलिए बोल दिया, जितना छोटा अल्काइल ग्रुप उतने ज्यादा उसके साथ क्या लगे होंगे, हाइड्रोजन, ऐसा बोल देते हैं। बट बेसिकली बात है कि दोनों साइड हाइड्रोजन सेम। सर अगर हाइड्रोजन दोनों साइड सेम हुए तो क्या करेंगे, है ना। तो बेटा हमने यही देखना कौन से ज्यादा एसिडिक है, जिसपे जितना बड़ा रिलीजिंग ग्रुप लगा होगा उतना एसिडिक करेक्टर क्या होगा, कम होगा। उस हिसाब से सोच के चल पड़ेंगे अपन लोग। बोलो क्लियर, समझ में आई बात?
तो अल्कोहल की ऑक्सीडेशन कंप्लीट, अल्कोहल का चैप्टर कंप्लीट, ठीक, अल्कोहल का चैप्टर कंप्लीट, ठीक। अब इतना समय तो बचा नहीं कि मैं तुम्हारा चैप्टर कंपाइल करवा देता, बट एक काम करते हैं, नेक्स्ट टाइम जब तुम क्लास में आओ एक बार सारा अल्कोहल का जो चैप्टर है, अल्कोहल का और फिनोल का भी, कर तुमने फिनोल भी दिया है, पर फिनोल की कुछ प्रेपरेशंस बची हैं, प्रेपरेशन ऑफ फिनोल बची है, और एक रहेगी सिर्फ फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ अल्कोहल्स, ठीक, ये रह गई है सिर्फ फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ अल्कोहल रह गया, फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ फिनोल रह गया, ठीक, और बाकी आपके पास सारा डन है। तो एक बार एनसीईआरटी को खंगाल के आना अच्छे से, एक बार पढ़ करके आना कौन सी चीज आपको समझ में नहीं आई, ठीक, कौन सा आपको नहीं आया। जब तक के लिए जरा एक बुक दो, अभी समय है पंद्रह मिनट हमारे पास। अपनी अपनी किताब खोलेंगे जरा। बेटा प्रेपरेशन ऑफ अल्कोहल्स, देखो मैंने तो आपको बहुत डिटेल में करवाया है, थोड़ा इसमें भी देख लेते हैं एनसीईआरटी का कुछ बचा ना हो। Preparation of alcohol page number three twenty nine I think so, पुरानी एनसीईआरटी हुई तो कोई और नंबर होगा, ठीक। Preparation of alcohol from alkenes, बेटा एल्कीन से indirect hydration, hydroboration oxidation, oxymercuration, demercuration, बोलो ये किए हो, आगे चल बेटा, वो देख, दिखा preparation of alcohols. So preparation of alcohols में पहला फ्रॉम एल्कीन्स, एल्कीन्स में हाइड्रेशन का सारा मैकेनिज्म वैकेनिज्म सब कुछ बताया था आपको, everything is there. From carbonyl compounds, क्या रिडक्शन करवाएँगे ये आपको, रिडक्शन से कैसे कैसे होता है पता चल गया था। उसके बाद फ्रॉम ग्रिग्नार्ड्स रिएजेंट, बोलो किया है, कोई दिक्कत तो नहीं, तो इधर प्रेपरेशन इनकी खत्म हो जाती है, ठीक।
Yes, sir.
हमने तो एक्वस के ओ एच से भी कर रखी है, ठीक। आगे देखो प्रेपरेशन ऑफ फिनोल्स, ये भी मेरे को करवाने को है, पर इसमें मैंने एक हेलो अरीन्स के थ्रू डोज प्रोसेस, बोलो ये करवाया है कि नहीं, डोज प्रोसेस करवाया डायजोनियम क्लोराइड के through, hydrolysis of diazonium chloride, बोलो ये करवाया कि नहीं। इसके दो पार्ट है, बेंजीन डायजो, बेंजीन सल्फोनिक एसिड और क्यूमीन के थ्रू, ये बताना है मेरे को, ठीक। आगे फिजिकल प्रॉपर्टी में करवा दूँगा। केमिकल रिएक्शन।
Reactions involving cleavage of O to H bond बोलो सोडियम के साथ सर ने रिएक्शन करवाया था कुछ? एसिडिक करेक्टर ऑफ़ अल्कोहल के बारे में भी कुछ बताया था सर ने? एसिडिक करेक्टर ऑफ़ फिनोल भी कुछ कुछ करवाया था। उसका एस्टेरिफिकेशन नाम की बला भी करवाई है मैंने। बोलो एस्टेरिफिकेशन की है कि नहीं की है? उसकी हर डिटेल पता है एस्टेरिफिकेशन की। उसके बाद reaction involving cleavage of C two O bond in alcohols C two O bond in alcohols बेटा एच एक्स के साथ reaction Lucas reagent test Groves process बोलो किया है? PCl5 PCl3 के साथ किया है? SOCl2 के साथ किया है? है ना? आगे डिहाइड्रेशन बोलो पूरा का पूरा lecture दिया गया था। डिहाइड्रेशन के बाद अगले पेज पे देखें ऑक्सीडेशन क्या आज हमने की ऑक्सीडेशन यहाँ पीसीसी भी लिखा है पीसीसी बताया कुछ क्या होता है? और कॉपर कुपर भी बता दिया भी कॉपर क्या करता है? टर्शरी से एल्कीन क्यों बनते हैं? कर चुके हो? रिएक्शन ऑफ़ फिनोल को देखो जरा। सबसे पहले इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन ईएसआर तो फिनोल में हमने नाइट्रेशन की थी बेटा। मोनोनाइट्रेशन डाइल्यूट में ट्राई नाइट्रेशन कंसंट्रेटेड में पिक्रिक एसिड की फॉर्मेशन किया था और फिर नाइट्रोसेशन के थ्रू भी किया था। फिर ब्रोमीन का reaction in the presence of CS2 giving monobromophenols and in water giving tribromophenol. बोलो, ये समझाया था क्यों होता है ऐसा? अच्छे से क्लियर है? उसका कॉल्ब रिएक्शन नाम की चीज़ कुछ की थी हमने। कॉल्ब रिएक्शन के आगे एस्प्रिन की फॉर्मेशन, झंडू बाम की फॉर्मेशन, सेलोल, बोलो ये किया था। उसका रीमर टीमेन रिएक्शन किया है भाई हमने। जिंक का ज़िंदगी में काम ही क्या है? तो ये रिएक्शन करवाने की ज़रूरत है मेरे को रिडक्शन ऑफ़ फिनोल। आगे देखो ऑक्सीडेशन, हाँ जी ये करवा दिया अभी, ओके। अब ये तो एल्कोहल फिनोल का चैप्टर फिनिश है, ठीक। सो नेक्स्ट डे मिलते हैं और इसकी फ़िज़िकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में और फिर ईथर्स खत्म कर देंगे। ये chapter finish. Aldehyde ketone 80 percent done है, 80 नहीं 70 परसेंट के करीब डन है, 30 परसेंट करवाना है, 30 परसेंट वो कराऊँगा दो तीन दिन उसमें। अमीन्स 90 परसेंट डन है, सिर्फ़ उसको बताना बाकी है, दो दिन उसमें दे दो, उसका बायोमोलिक्यूल्स रह गए बस। फिर हम पकड़ेंगे वो वाले टाइप टॉपिक्स जो हमारे सिलेबस का पार्ट नहीं बट कंपटीशंस का पार्ट है, जैसे पी ब्लॉक, सरफेस, मेटलर्जी। बिल्कुल जनाब, एक भी चीज़ नहीं छोड़ेंगे अश्विनी सर, है ना? ना कभी छोड़ी, और जिसमें भी हो अपन को करने से मतलब है। अरे अभी जाना कहीं नहीं, बोलना बंद करें।